Hello everyone, welcome again to learn with dritiman. तो सभी लोगों को गुड इवनिंग। 5:30 बज चुके हैं, सभी लोग जुड़ जाएं। हम लोग टेस्ट स्टार्ट करने वाले हैं। हम लोगों ने सबसे पहले संपूर्ण 6th class का टेस्ट किया, उसके बाद 7th class का टेस्ट किया। 6th class में हालांकि बच्चों के नंबर इतने अच्छे नहीं आए थे क्योंकि आप लोगों ने बहुत ही उसे आसान समझ लिया था, लेकिन हाँ, लास्ट वीडियो geography का जो टेस्ट आप लोगों ने दिया है 7th class का, काफ़ी बच्चों का रिस्पॉन्स बहुत अच्छा आया और नंबर भी सभी के अच्छे आए हैं। इसका मतलब जो है अब आप छोटी सी क्लास को भी बहुत गौर करके और फिर पढ़ाई कर रहे हो। दो क्वेश्चन में डाउट था, वो मैं क्लियर करूंगी वीडियो के एंड में। तो देखिए, कुछ बच्चों के नाम मैं आपको बताना चाहूंगी, जैसे कि काजल शर्मा के 35 में से 35 आए। वैसे दो क्वेश्चन में डाउट था लेकिन फिर भी इन्होंने अपने तरीके से किया। साबरमल रिंगस से जो है उन्होंने 34 लेके आए हैं, सबीना के 34 आए हैं, मनीषा के 33 आए हैं, राजेश के 33 आए हैं, पूजा के 34, कुसुम के 34, संपत के 32, विनीता के 33। तो देखिए इस तरीके से ये 35 में से इतने अच्छे नंबर आप लोगों के आ रहे हैं। किसी के 2 कम है या फिर किसी का 1 या किसी के 3 कम है। ऐसे आप लोगों नंबर लेकर आएंगे तो आप लोग 101% reet का एग्जाम क्लियर कर लोगे। तो देखिए आगे भी आप लोगों के काम आने वाला है, चाहे आप फर्स्ट ग्रेड की तैयारी करो, सेकंड ग्रेड की तैयारी करो, patwar की कर रहे हो। तो चलिए बिना देरी के टेस्ट स्टार्ट करते हैं। तो सभी लोगों को वेल डन, और आगे भी इसी तरीके से मेहनत करते रहेंगे। क्वेश्चन 1 है, फटाफट से कॉपी पेन लेकर बैठे हैं और क्वेश्चन को ध्यान से पढ़िए। किस जिले में राष्ट्रीय सरसों अनुसंधान केंद्र स्थित है? किस जिले में राष्ट्रीय सरसों अनुसंधान केंद्र स्थित है? ऑप्शन देखिए फटाफट से, जोधपुर, अलवर, भरतपुर या जयपुर। आप लोगों ने लगा लिया होगा सही उत्तर। तो चलिए इसका सही आंसर देखिए। यदि आपने सी ऑप्शन को ही लगाया है सभी बच्चों ने, तो अपने आप को एक नंबर जो है वो लिख लें कि हाँ हमने फर्स्ट क्वेश्चन कर लिया है। क्वेश्चन 1 का 1 मार्क्स, भरतपुर। क्वेश्चन 2 है, भारत के उत्तर पश्चिम में कौन सी पर्वत श्रृंखलाएं स्थित नहीं हैं? किरथर, सुलेमान, हिंदुकुश या अन्नामलाई।
तो आप लोगों ने लगा लिया है आंसर। चलिए इसका राइट आंसर मैं आपको बता देती हूँ। अंत में मैं आप सभी के देखूंगी किसका कौन सा क्वेश्चन जो है वो गलत हुआ है। तो यहाँ होगा आंसर डी अन्नामलाई। इसमें उत्तर पश्चिम में किरथर, सुलेमान और हिंदुकुश ये तीनों ही पर्वत श्रृंखलाएं स्थित हैं। अन्नामलाई नहीं है क्योंकि यह भारत के दक्षिणतम में स्थित है। नेक्स्ट देखिए, भारत की मुख्य भूमि का अक्षांशीय विस्तार कितना है? तो चलिए यहाँ पर चार ऑप्शन जो हैं उनको ध्यान से आप देख लीजिए, मैं आप लोगों को टाइम दे रही हूँ और सही उत्तर लिखिए क्वेश्चन नंबर 3 करके कि ए है, बी है, सी है या डी है। तो लगा लिया होगा आपने सही आंसर। देखिए इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए। नेक्स्ट देखिए फटाफट से क्वेश्चन 4, बनास नदी का उद्गम स्थल किस जिले में है? बनास नदी का उद्गम स्थल किस जिले में है? राजसमंद जिले में है, जयपुर जिले में है, धौलपुर जिले में है या सिरोही जिले में है? तो बनास नदी का उद्गम यानी बनास नदी कहाँ से निकलती है, तो वह किस जिले से निकलती है ये आपको बताना है। चलिए तो आप लोगों ने आंसर लगाया। अब देखिए इसका सही आंसर अंत में मैं जरूर देखूंगी कि क्वेश्चन 4 का आंसर जो है वो ए ऑप्शन राजसमंद जिला किस किस ने लगाया था। नेक्स्ट है क्वेश्चन 5, राजस्थान की औसत वार्षिक वर्षा कितनी है? 57.51 kilometre, 57.51 metre, 57.51 millimetre, 57.51 centimetre. तो फटाफट से सोचिए आंसर, आप लोगों ने याद किया होगा राजस्थान की औसत वार्षिक वर्षा। तो चलिए इसका सही आंसर जो है वो देख लीजिए। यदि आपने लगाया है ऑप्शन डी 57.51 सेंटीमीटर, तो ये है राजस्थान की औसत वार्षिक वर्षा। नेक्स्ट है क्वेश्चन 6। थोड़ा सा आप फटाफट से आंसर लगाने की कोशिश करें, लेकिन क्वेश्चन को ढंग से पढ़ें और ऑप्शन को भी। गेहूं व चावल के उत्पादन में किसका विश्व में प्रथम स्थान है? भारत, चीन, संयुक्त राज्य अमेरिका, यूएसए या ब्राजील।
गेहूं और चावल जो कि क्या है, एक खाद्यान्न फसलें हैं, तो इनके उत्पादन में किसका विश्व में सबसे पहला स्थान है? चलिए, तो आपके आंसर आ चुके हैं। आंसर है बिल्कुल सही, चीन। चीन का प्रथम स्थान है। नेक्स्ट है सेवंथ क्वेश्चन, थार का मरुस्थलीय भाग राजस्थान के कितने जिलों में फैला हुआ है? तो थार का जो मरुस्थलीय भाग है वह राजस्थान के कितने जिलों में फैला है? 14 जिलों में, 7 जिलों में, 4 जिलों में या 12 जिलों में। तो सबसे पहले तो आपको राजस्थान का मैप, भारत का मैप बहुत अच्छे से ही क्लियर होना चाहिए, क्योंकि काफ़ी क्वेश्चन जो हैं वो यदि आपको नहीं पता है कि कौन सा क्षेत्र कहाँ पड़ रहा है तो वहाँ गलती कर सकते हैं। तो इसीलिए मैप को याद रखना बहुत ज़रूरी है ज्योग्राफी में। तो चलिए अब मैं आपको इसका सही आंसर बताती हूँ, आप लोग फटाफट से लगा लेते हैं आंसर। बिल्कुल आंसर है ऑप्शन ए, 12 जिलों में। राजस्थान के मरुस्थलीय क्षेत्र में पाई जाने वाली प्रमुख घास कौन सी नहीं है? सेवण, धरण, करण या धामन। तो सोचिए यहाँ पर ऐसी कौन सा घास का प्रकार नहीं है जो कि राजस्थान के मरुस्थलीय क्षेत्र में पाया जाता हो। बिल्कुल ऐसे ही क्वेश्चन आपके एग्जाम में आने वाले हैं, आपको पता है। तो देखिए यहाँ पर जो राइट आंसर रहेगा, यदि आपने लगाया है ऑप्शन नंबर बी को, धरण जो है वो कोई भी घास का प्रकार नहीं है। यहाँ मरुस्थलीय क्षेत्र में सेवण घास है, करण है, धामन है। ठीक है, नेक्स्ट है क्वेश्चन 9, इंदिरा गांधी नहर परियोजना द्वारा किस नदी का जल लाया गया है? व्यास नदी का, सतलज नदी का, उपरोक्त दोनों का या झेलम का? तो क्वेश्चन 9 का जो राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी, सतलज नदी का। ठीक है, तो उपरोक्त दोनों या उपरोक्त सभी, तो हमेशा आंसर ये नहीं होते हैं। नेक्स्ट है क्वेश्चन 10, स्थानांतरित कृषि को कहा जाता है? झूम, बालरा, उपरोक्त दोनों या इनमें से कोई नहीं।
चलिए आंसर आ चुके हैं। तो स्थानांतरित कृषि को क्या कहा जाता है? इसे झूम भी कहा जाता है और बालरा भी कहा जाता है। तो उपरोक्त दोनों ही आंसर सही होंगे, ऑप्शन नंबर सी। ठीक है, राजस्थान के दक्षिणी भाग में तो इसे बालरा कहा जाता है। भारत का सबसे छोटा राज्य कौन सा है? बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन है। सिक्किम, मणिपुर, राजस्थान या गोवा। फटाफट से सभी लोग क्वेश्चन 11 का सही आंसर जो है वो लगा दें। भारत का सबसे छोटा राज्य कौन सा है? तो किसी का भी ये आंसर तो गलत नहीं होगा। बहुत ही आसान सा क्वेश्चन है, एकदम छोटा सा क्वेश्चन। तो यहाँ पर आंसर आ चुके हैं। देखिए सही आंसर क्या होगा कि भारत का सबसे बड़ा राज्य जो है वो है राजस्थान है, वहीं छोटा जो है कौन सा है? गोवा। ठीक है, चलिए सभी बच्चों के ही सही है। तो इसी तरीके से राजस्थान में अरावली पर्वत की सबसे ऊंची चोटी की ऊंचाई है 2217 मीटर, 1722 मीटर, 1522 मीटर या 1732 मीटर। तो राजस्थान में अरावली पर्वत की सबसे ऊंची चोटी गुरु शिखर, उसकी ऊंचाई कितनी है? फटाफट से इनमें से सही आंसर टिक कर दो जल्दी से। तो सारे बच्चे जो हैं वो जमकर याद करते हैं। तो देखिए आप लोगों के आसान करने के लिए ही 8th class को दो भागों में बांटा गया, पहले 4 चैप्टर और उसके बाद 4 चैप्टर दोबारा से टेस्ट जो है वो लिया जाएगा। इससे बहुत अच्छी रिवीजन आप लोगों की हो जाएगी। तो यहाँ पर जो सही आंसर है आप लोगों ने लगाया है, बिल्कुल ऑप्शन बी जो है सही है, 1722 मीटर। नेक्स्ट है, उत्खात भूमि को कहा जाता है बीहड़, डांग, उपरोक्त दोनों या इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही जो आंसर होगा, देखिए लास्ट ईयर यही क्वेश्चन जो है थोड़ा सा घुमाकर पूछ लिया गया था, लेकिन आप आया हुआ था ये क्वेश्चन, तो ऐसे ही ये दोबारा से इस तरीके से पूछा जा सकता है। तो यहाँ पर देखिए उत्खात भूमि को बीहड़ भी कहते हैं, डांग भी कहते हैं। तो ऑप्शन सी जो है वो बिल्कुल सही है। क्वेश्चन 14 है, राजस्थान के किस क्षेत्र में माही का मैदान स्थित है? बांसवाड़ा व प्रतापगढ़ जिलों में, कोटा व प्रतापगढ़ जिलों में, भीलवाड़ा व डूंगरपुर जिलों में, उदयपुर व भीलवाड़ा जिले में। तो देखिए हिस्ट्री में भी हम लोग अभी ही जब हमने राजस्थान का इतिहास स्टार्ट किया वहां भी हमने माही नदी के बारे में पढ़ा था।
तो यहाँ तो सभी आंसर फटाफट से लगा रहे हैं और देखिए इसका सही आंसर क्या रहने वाला है। I hope सभी के 14 में से 14 जो हैं वो अभी तक आ गए होंगे मार्क्स। तो चलिए इसका सही आंसर क्या होगा? Option A. तो बहुत ही ईमानदारी से आप लोग नंबर लगाइएगा कि ऑप्शन ए जो है आपने सही किया है, बांसवाड़ा व प्रतापगढ़ जिलों में। नेक्स्ट है क्वेश्चन 15। देखिए ईमानदारी से करना है, अगर यहाँ पर आप बेईमानी करते हैं तो खुद के साथ ही करेंगे, इसमें मेरा कोई भी लाभ नहीं है और ना ही हानि है। विश्व की सबसे नवीनतम पर्वत श्रृंखला कौन सी है? अन्नामलाई पर्वत श्रृंखला, हिमालय पर्वत श्रृंखला, नीलगिरी पर्वत श्रृंखला या एंडीज पर्वत श्रृंखला। तो लगाया होगा आप लोगों ने आंसर। चलिए सबके आ गए हैं। तो यहाँ राइट आंसर जो है वो है हिमालय पर्वत श्रृंखला, जो कि सबसे नवीनतम पर्वत श्रृंखला है विश्व की। ठीक है, नेक्स्ट है क्वेश्चन 16, छप्पन का मैदान किस नदी क्षेत्र में स्थित है? छप्पन का मैदान किस नदी क्षेत्र में स्थित है? चंबल नदी के मैदानी क्षेत्र में, माही नदी के मैदानी क्षेत्र में, बनास नदी के मैदानी क्षेत्र में या लूनी नदी के मैदानी क्षेत्र में। हर क्वेश्चन को दो बार पढ़ा करिए, एक बार मैं पढ़ती हूँ, दूसरी बार आप लोग पढ़िए। छप्पन का मैदान किस नदी क्षेत्र में स्थित है? तो चलिए फटाफट से आप लोगों ने आंसर किए हैं और अब ये सही आंसर जो है वो आपके पास ये है कि ऑप्शन बी माही नदी के मैदानी क्षेत्र में छप्पन का मैदान स्थित है। चलिए सबका सही है। क्वेश्चन 17 है, भारत का पूर्व से पश्चिम तक कितने किलोमीटर तक विस्तार है? 2933 kilometre, 2933 metre, 3214 kilometre, 3214 metre. तो बहुत ही सोच समझ के आंसर देना है, बिल्कुल जरा सी भूल जो है वो हमारा आंसर जो है वो गलत कर सकती है। तो ऐसा मत सोचिए कि यहाँ तो हमारा कुछ नहीं जाने वाला, गलत को टिक करोगे तो आपको हमेशा गलत ही याद रहेगा। पूरब से पश्चिम तक का पूछा गया है। चलिए सही आंसर जो है वो है ऑप्शन ए 2933 किलोमीटर। ठीक है, किलोमीटर है और वहीं 3214 किलोमीटर उत्तर से दक्षिण तक की लंबाई है। चलिए या विस्तार है। क्वेश्चन 18 है, भारत में कितने राज्य और केंद्र शासित प्रदेश हैं?
27 राज्य 9 केंद्र शासित, 29 राज्य 8 केंद्र शासित, 28 राज्य 7 केंद्र शासित, 28 राज्य 8 केंद्र शासित। देखिए काफ़ी बच्चे जो हैं वो इनको याद करते हैं, फिर भी ये कंफ्यूजन में रहते हैं क्योंकि डेटाज जो है वो बदलते रहते हैं। तो वर्तमान में भारत में कितने राज्य हैं और कितने केंद्र शासित प्रदेश हैं? तो क्या रहेगा इसका सही आंसर? ऑप्शन ए रहेगा 27 राज्य, ऑप्शन बी 29 राज्य, ऑप्शन सी 28 राज्य या ऑप्शन डी 28 राज्य। तो देखिए यहाँ पर केंद्र शासित प्रदेश जो हैं वो अलग हैं, सी ऑप्शन में 7 हैं और डी में 8 हैं। तो बिल्कुल आंसर जो है वो रहेगा ऑप्शन डी 28 राज्य 8 केंद्र शासित प्रदेश। ठीक है, याद रखिएगा आपके एग्जाम आने तक कि 28 राज्य 8 केंद्र शासित प्रदेश हैं। नेक्स्ट है, भारत का एकमात्र सक्रिय ज्वालामुखी बैरन है जो वो किस स्थान पर स्थित है? निकोबार में, अंडमान में, लक्षद्वीप में या इनमें से कोई नहीं? देखिए इसी तरीके से आप लोग टेस्ट की तैयारी करिए और जितने भी वीडियोस आते हैं इनको पढ़िए आप। ऐसा मत सोचिए कि आपका एग्ज़ाम जो है वो दोबारा से पोस्टपोन हो जाएगा या होगा नहीं होगा, इनके चक्कर में आप बिल्कुल मत पढ़िए। आप अपनी तैयारी जो है वो रेगुलर करिए। तो बिल्कुल आंसर जो है सभी ने लगाया है, आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी अंडमान में। नेक्स्ट है क्वेश्चन 20, राजस्थान में आधुनिक कृषि फॉर्म किस जिले में स्थित है? आधुनिक कृषि फॉर्म जयपुर में है, जोधपुर में है, जैसलमेर में या श्री गंगानगर में? राजस्थान में आधुनिक कृषि फार्म किस जिले में स्थित है? तो सोचिए इसका सही उत्तर क्या है। चलिए आंसर आ चुके हैं, इसका राइट आंसर जो है वो है श्री गंगानगर में। नेक्स्ट है क्वेश्चन 21, सह्याद्री क्या है? सह्याद्री क्या है? पश्चिमी घाट की पहाड़ियां हैं, पूर्वी घाट की पहाड़ियां हैं, नीलगिरी की पहाड़ियां हैं या अन्नामलाई की पहाड़ियां हैं? चलिए आंसर आ चुके हैं, सभी लोग फटाफट से आंसर दे देते हैं। तो चलिए मैं ही बता देती हूँ आपको, बिल्कुल आंसर सही है ऑप्शन ए पश्चिमी घाट की पहाड़ियां। आज तो सभी लोग बहुत अच्छे से पढ़कर आए हैं। राजस्थान का राज्य पुष्प कौन सा है? खेजड़ी, कमल, रोहिड़ा या गुलाब?
आपके एग्जाम में देखिए बहुत ही आसान क्वेश्चन आते हैं, ऐसा नहीं होता है कि क्वेश्चन बहुत हार्ड होते हैं, बस थोड़ा सा समझने की और डीप में पढ़ने की हैबिट जो है वो आप लोग जरूर डालिए। तो राज्य पुष्प कौन सा है? तो सबका ही सही है लगभग, देखिए रोहिड़ा। नेक्स्ट देखिए 23 क्वेश्चन, राजस्थान में बंगाल की खाड़ी का मानसून किन क्षेत्रों में मुख्यतः वर्षा करता है? पश्चिमी राजस्थान में, उत्तरी राजस्थान में, दक्षिणी राजस्थान में या पूर्वी राजस्थान में? तो चलिए इसका सही आंसर जो है वो आप लोगों ने लगाया है और आंसर है पूर्वी राजस्थान में। देखिए बंगाल की खाड़ी का मानसून जो है वो राजस्थान में आता है और पूर्वी भाग में वर्षा करता है, ठीक है। और इसी तरीके से बंगाल की खाड़ी का जो मानसून है वो हालांकि निकल जाता है सीधे अरावली की वजह से, लेकिन फिर भी दक्षिण राजस्थान में बारिश करता है। तो सबसे ज्यादा बारिश जो है वो पूर्वी राजस्थान में बंगाल की खाड़ी से ही होती है। गेहूं, चावल, बाजरा और मक्का किस प्रकार की फसलें हैं? तिलहनी फसलें, खाद्यान्न फसलें, खरीफ की फसलें या दलहनी फसलें? तो क्वेश्चन 24 का जो राइट आंसर होगा, किस किस का सही है देख लीजिए, किस किस का सही है आंसर कि ये खाद्यान्न फसलें हैं, गेहूं, चावल, बाजरा और मक्का। नेक्स्ट है 25, आंतरिक अपवाह तंत्र का हिस्सा नहीं है। साबरमती, बाणगंगा, कांतली या रूपारेल। तो राजस्थान में अपवाह तंत्र को तीन भागों में बांटा गया है, बंगाल की खाड़ी का, अरब सागर का और आंतरिक अपवाह तंत्र। तो यहाँ पर आंतरिक अपवाह तंत्र का हिस्सा कौन सा नहीं है? तो सोचिए फटाफट से इसका सही आंसर।
तो यहाँ पर जो राइट आंसर रहेगा वो रहेगा ऑप्शन नंबर ए, साबरमती। ठीक है, अरब सागर का अपवाह तंत्र है ये साबरमती। बाकी बाणगंगा, कांतली, रूपारेल ये सभी आंतरिक अपवाह तंत्र के हिस्सा हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन 26, चंबल नदी की सहायक नदियां कौन सी नहीं हैं? काली सिंध, बेड़च, कोठारी या कांतली। तो आप लोगों का आंसर जो है वो क्या रहने वाला है? क्वेश्चन नंबर 26 करके इसका सही आंसर जो है वो लगाइए। चलिए, तो इसका राइट आंसर जो है वो होगा कांतली नदी, जो कि चंबल की सहायक नदी नहीं है। इसके अलावा काली सिंध, बेड़च, कोठारी ये सभी किसकी सहायक नदियां हैं? चंबल नदी की। नेक्स्ट क्वेश्चन में देखिए 27 क्वेश्चन, राजस्थान में बहने वाली सबसे लंबी नदी कौन सी है? चंबल नदी, यमुना नदी, बनास नदी या सरस्वती नदी। यहाँ पूछा है राजस्थान में बहने वाली सबसे लंबी नदी कौन सी है? तो अब आप समझ गए होंगे कि आंसर क्या रहने वाला है। तो सही उत्तर जो है वो रहेगा बनास नदी। ये राजस्थान में बहने वाली सबसे लंबी नदी है। नेक्स्ट है 28 क्वेश्चन, भारत में बाजरा उत्पादन में प्रथम स्थान पर आता है। उत्तर प्रदेश आता है, मध्य प्रदेश आता है, राजस्थान आता है या पंजाब। तो राजस्थान के निवासी होने के नाते इस क्वेश्चन का आंसर जो है वो सभी बच्चों को आता है, हर बच्चा इसका सही आंसर ही देगा कि भारत में बाजरा उत्पादन में सबसे पहले नंबर पे कौन सा राज्य आएगा। तो बिल्कुल सभी सही, ऑप्शन सी राजस्थान। नेक्स्ट है क्वेश्चन 29, राजस्थान का त्रिवेणी से संबंधित नहीं है। मेनाल, बीगोद, लूणी या बेड़च। तो यहाँ पर ये चारों शब्द हैं। राजस्थान का त्रिवेणी से इनमें से किसका संबंध नहीं है?
तो आंसर इसका क्या रहेगा? ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही रहेगा। लूणी जो है वो राजस्थान के त्रिवेणी से संबंधित नहीं है। इसके अलावा मेनाल, बेड़च ये संबंधित है और बीगोद जो कि भीलवाड़ा में है, यहाँ पर राजस्थान का त्रिवेणी जो है वह संगम बनता है। नेक्स्ट 30 देखिए क्वेश्चन क्या है कि कौन सी नदी भरतपुर के घना पक्षी राष्ट्रीय उद्यान में भूमिगत हो जाती है? तो वो कौन सी नदी है? साबरमती, बाणगंगा, बेड़च या घग्गर? तो यहाँ पर जो सही आंसर रहेगा वो रहेगा बाणगंगा। ठीक है, बाणगंगा जो है वो भरतपुर के घना पक्षी राष्ट्रीय उद्यान में भूमिगत हो जाती है। नेक्स्ट 31 क्वेश्चन है, राजस्थान की आंतरिक प्रवाह वाली सबसे लंबी नदी कौन सी है? सरस्वती नदी है, साबरमती नदी है, चंबल नदी है या इनमें से कोई नहीं? तो क्या रहने वाला है? ऑप्शन ए, ऑप्शन बी, क्या रहने वाला है? तो चलिए इसका सही आंसर यदि आपने लगाया है ऑप्शन डी, ठीक है, इनमें से कोई भी नहीं है जो राजस्थान की आंतरिक प्रवाह वाली सबसे लंबी नदी हो। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 32, चंबल परियोजना के तहत कौन से बांध बनाए गए हैं? चंबल परियोजना के तहत कौन से बांध बनाए गए हैं? गांधी सागर बांध, राणा प्रताप सागर बांध, जवाहर सागर बांध या उपरोक्त सभी? तो सोचिए फटाफट से इसका सही आंसर, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है ये क्वेश्चन। चंबल परियोजना के तहत कौन से बांध बनाए गए हैं? तो चंबल परियोजना के तहत कौन से बांध बनाए गए हैं? आप लोगों ने लगाया, इसका सही आंसर क्या लगाया? बिल्कुल उपरोक्त सभी। ठीक है, गांधी सागर बांध, उसके बाद चित्तौड़गढ़ राणा प्रताप सागर बांध, उसके बाद कोटा जवाहर सागर बांध। ठीक है, नेक्स्ट चलिए क्वेश्चन 33 देखिए किस किस का सही होगा। सरदार सरोवर परियोजना में सम्मिलित राज्य नहीं है। राजस्थान, उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र। तो पता होना चाहिए सरदार सरोवर परियोजना में कौन कौन से राज्य सम्मिलित हैं, तभी आप ये सही आंसर कर पाएंगे।
तो आंसर क्या रहेगा इसका? बिल्कुल आंसर रहेगा उत्तर प्रदेश। ठीक है, और राजस्थान, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र और गुजरात, चार राज्यों की सम्मिलित परियोजना है यह सरदार सरोवर परियोजना। 34 क्वेश्चन है, हरी के बैराज बांध किस नदी पर स्थित है? झेलम एवं चिनाब नदी पर, सतलज एवं ब्यास नदी पर, रावी एवं ब्यास नदी पर या सतलज नदी पर? तो क्वेश्चन 34 का क्या राइट आंसर लगाया आपने? ऑप्शन ए, बी, सी या डी। तो 34 क्वेश्चन लिख के उसके आगे जो है अपना आंसर लिखिए। तो आंसर जो है वो आ चुके हैं। अब देखिए इसका सही आंसर होगा ऑप्शन बी, सतलज और ब्यास नदी, इन दोनों का जब मिलन होता है जहां, वहां हरिके बैराज बांध जो है बना हुआ है। ठीक है, सतलज और ब्यास नदी दोनों पर। नेक्स्ट देखिए 35, विश्व की सबसे बड़ी मानव निर्मित मीठे पानी की झील कौन सी है? फतेह सागर झील, आना सागर झील, जयसमंद झील या विक्टोरिया झील। पूछा है विश्व की सबसे बड़ी। तो यहाँ पर क्या राइट आंसर होगा आप लोगों ने लगाया है। अब देखिए क्वेश्चन नंबर 35 का आंसर जो है वो रहेगा कि विश्व की सबसे बड़ी मानव निर्मित, जो मानव ने बनाई है, मीठे पानी की झील जो है वो है जयसमंद झील। चलिए आपने ऑप्शन सी ही लगाया होगा। क्वेश्चन 36 है, राजस्थान के उत्तर पूर्वी मैदान में किस प्रकार की मिट्टी पाई जाती है? काली मिट्टी, जलोढ़ मिट्टी, लेटराइट मिट्टी या रेतीली मिट्टी। राजस्थान के उत्तर पूर्वी मैदान में कौन सी मिट्टी पाई जाती है?
रेतीली मिट्टी, लेटराइट मिट्टी, जलोढ़ मिट्टी या काली मिट्टी। तो चलिए फटाफट से आंसर जो है वो लगाइए और अपने मार्क्स जो है वो भी लिखते जाइएगा। कोई भी चीटिंग नहीं करेगा कि हमने तो 33 किए थे और फिर भी हमने 35 बता दिए। चलिए, तो राइट आंसर जो होगा ऑप्शन बी रहेगा, जलोढ़ मिट्टी। क्वेश्चन 37, निम्न में से वाणिज्यिक फसल का उदाहरण नहीं है। कपास, बाजरा, तिलहन या तंबाकू। तो आपका जो राइट आंसर क्या रहेगा कि इन चारों में से कौन सी वाणिज्यिक फसल नहीं है। चलिए आप लोगों ने आंसर लगा लिए हैं, इसका आंसर रहेगा ऑप्शन बी बाजरा। ठीक है, तो सभी ने ही सही किया है। क्वेश्चन 38, निम्न में से वाणिज्यिक फसल का उदाहरण नहीं है। देखिए ये थोड़ा सा दोबारा से क्वेश्चन जो है वो आ गया है। नेक्स्ट है क्वेश्चन 39, राजस्थान की औद्योगिक नगरी किसे कहा जाता है? जयपुर को, कोटा को, जोधपुर को या जैसलमेर। तो क्या रहेगा इसका सही आंसर? राजस्थान की औद्योगिक नगरी किसे कहा जाता है? जयपुर को, कोटा को, जोधपुर को या जैसलमेर को। तो आज तो बच्चे जो है वो बहुत अच्छे से पढ़ाई करके आए हैं। चलिए क्वेश्चन 39 का आंसर जो है वो कोटा है। क्वेश्चन 40, ये 40 क्वेश्चन जो है वो लास्ट वीडियो जो था जिसमें हमने क्लास 7 को किया था, जहां कुछ डाउट था समुद्र समीर के संबंध में सही कथन नहीं है, तो वहां पर ये जो चार ऑप्शन दिए गए थे तो उसमें गलती से यहाँ पर टिक कर दिया था कि ऑप्शन बी जो है वह सही रहेगा, यहाँ पर नहीं जो पूछा गया था, ठीक है, तो गलती से कर दिया था। यहाँ रहेगा ऑप्शन सी कि स्थल में निम्न वायुदाब बनता है समुद्र समीर के संबंध में, तो नहीं पूछा था, ठीक है, तो स्थल में उच्च वायुदाब जो है वो गलत लाइन है। तो कुछ बच्चों ने जो है वो कमेंट में बताया था, बिल्कुल बहुत अच्छे से मैं कमेंट को पढ़ती हूँ एक एक को, तो यहाँ पर बिल्कुल सही आंसर रहेगा सी, तो आप लोग बिल्कुल सही कर लेना इसको। और एक और क्वेश्चन था जिसमें डाउट था, उष्णकटिबंधीय चक्रवात का नाम नहीं है, तो यहाँ पर हरिकेन, टॉर्नेडो, विली विलीज और टाइफून ये चारों थे, तो ये चारों ही क्या है, साइक्लोन है, चक्रवात के नाम है।
तो यहाँ पर नहीं पूछा गया था, ठीक है, तो यहाँ पर कोई भी ऑप्शन नहीं बनता है, तो ये चारों ही जो है वह सही थे। तो ये चीज़ जो है वो आप लोग सही कर लीजिएगा। तो चलो इसी तरीके से हम लोग टेस्ट करते रहेंगे। आप लोग बताइएगा कितने आंसर आप लोगों ने सही किए हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में टेस्ट के साथ। Thank you.